HTML stands for Hypertext Markup Language and CSS stands for Cascade Style Sheet. HTML जो है, आप कोई भी चीज़ का रफ जो स्ट्रक्चर है वो html के साथ बनाते हैं और उस रफ स्ट्रक्चर को आप फिर खूबसूरत जो है वो css के साथ बनाते हैं। आपने कभी घर का मकान बनते देखा है तो पहले ईंटों के साथ सीमेंट, रेत, बजरी वो यूज़ करके एक ग्रे स्ट्रक्चर उसका घर का खड़ा किया जाता है। फिर उसके बाद जो है वो उसको प्रॉपर वाइट वॉश करके, पेंट करके और उसके अंदर डिफरेंट डेकोरेशन का मटेरियल लगा के तो उसको एक खूबसूरत घर बनाया जाता है ताकि वो रहने के काबिल हो। तो वो जो पहला काम है ग्रे स्ट्रक्चर वाला वो html करेगा हमारी वेबसाइट के अंदर। और फिर दूसरे नंबर पे आता है css। ये क्या करता है कि ये आपके उस स्ट्रक्चर के अंदर कलर्स करता है, उसकी चीज़ों को एडजस्ट करता है कि कौन सी चीज़ कितने डिस्टेंस पे रखी जाए, कौन सी चीज़ कितने डिस्टेंस पे रखी जाए ताकि वो अट्रैक्टिव लगे, वो खूबसूरत लगे। तो ये सारा काम जो है वो css करेगा हमारे पास। अगर आप मसलन कुछ लोग अब जो थोड़े सी अपर फैमिलीज होती हैं, नॉर्मल क्या होता है कि आपने घर बनाया और अपनी मर्जी से जो है वो आपने घर के अंदर चीज़ें जोड़ना शुरू कर दी। लेकिन क्या होता है कि जो कॉरपोरेट सेक्टर की बात करें या अपर क्लास की बात करें तो वो खुद से डिसीजन नहीं लेते, वो एक इंटीरियर डिज़ाइनर को हायर करते हैं और उसको बताते हैं कि हमें घर का इंटीरियर डिज़ाइन करके दो कि फ़लाँ जगह पे हम क्या रखें, फ़लाँ जगह पे क्या रखें, फ़लाँ जगह पे क्या रखें कि हमारा घर जो है वो अट्रैक्टिव लगे, कोई भी घर में आए तो वो देख कर खुश हो जाए कि हमने जो खर्चा तो किया है इतना ज़्यादा, तो फील भी हो कि यार फ़लाँ चीज़ है तो वो चीज़ अच्छी लग रही है, वो चीज़ वहाँ अच्छी लग रही है, वो चीज़ वहाँ अच्छी लग रही है। तो वो जो है वो इंटीरियर डिज़ाइनर आपको प्रॉपर घर की डेकोरेशन करवाता है। तो वैसे ही हमारा जो वेब पेज बनेगा, वेबसाइट बनेगी, css जो है ये उसके अंदर वो सारी स्टाइलिंग वगैरह करवाता है और अलाइनमेंट्स चीज़ों की कि कौन सी चीज़ कहाँ पे रखनी चाहिए, कहाँ से कैसी होनी चाहिए, उसका कलर क्या होना चाहिए, हाइट विड्थ कितने की यहाँ पे सूट करेगी, तो वो आप देखते हैं। अब अक्सर होता है कि एक दीवार के ऊपर एक पेंटिंग लगी, आप कहते हैं ये चीज़ यहाँ की बजाय वहाँ होती तो ये ज़्यादा अट्रैक्टिव होती। वैसे ही ये css डिसाइड करती है कि कौन सी चीज़ को कहाँ रखना चाहिए, कौन सी चीज़ को कहाँ। आपने कोई भी चीज़ को अपने हिसाब से एडजस्ट करना है तो वो आप css के थ्रू एडजस्ट करेंगे। आप नोटपैड की फाइल ओपन करते हैं, मैं ये पहले वाली चीज़ें बंद कर देता हूँ।
आप नोटपैड की फाइल ओपन करते हैं तो इस तरह से आपके पास एक पेज ओपन होता है। आप यहाँ पे एक थोड़ी छोटी सी चीज़ें ये याद रख लें, doc type H T M L, H T M L का बेसिक टैग आता है html, और इसको हम इस तरह से टैग को क्लोज करते हैं और इसके अंदर ये दो हिस्से होते हैं, एक हेड होता है और एक बॉडी होता है। अभी आपके जो न्यू हैं उनके माइंड में सवाल आ रहा होगा कि ये मैं क्या लिख रहा हूँ। यहाँ पे एक वर्ड होता है टैग का, कि टैग क्या होता है। टैग जो है एक आप कह लें कि स्पेशल टाइप होती है which have some meaning and effect. इसका एक मीनिंग भी होता है और कोई ना कोई इफेक्ट भी होता है टैग का। टैग दो तरह के होते हैं, एक होते हैं पेयर में होता है टैग और एक होता है सिंगल टैग। जो पेयर टैग होता है वो इस तरह से होता है, लाइक html का टैग स्टार्ट भी है और फिर html के नाम से वो क्लोज भी होगा। तो वो जो भी उस टैग का नेम है वो लेस देन और ग्रेटर देन के दरमियान में आता है। फिर इसके दरमियान में कोई ना कोई कंटेंट आता है, कुछ भी बीच में हम चीज़ लिखते हैं और उसके बाद फिर उसी तरह से वही टैग रिपीट होता है, लेकिन जो टेक्स्ट है उसके स्टार्ट में आप ये क्लोजिंग टैग के लिए ये एक स्लैश देते हैं, ठीक है। ये नॉर्मली आपके शिफ्ट के बटन के साथ होता है। अगर आप लैपटॉप से इस वक्त हैं तो आप देख सकेंगे कि क्वेश्चन मार्क के साथ ये एडजस्टेड होता है जो है ये स्लैश। दूसरा होता है सिंगल टैग, इसका क्लोजिंग टैग नहीं होता, लाइक बी आर है तो इसके लास्ट में आपने ये देना होता है। फिर एक होता है इनपुट, इसके भी लास्ट में आपने देना होता है। फिर एक होता है एच आर, इसके भी लास्ट में आपने क्लोजिंग टैग, ये इसकी निशानी क्या है, सिंगल टैग है, जो भी उसका टैग का नेम होगा तो जो टेक्स्ट खत्म होता है तो उसके बाद आप ये स्लैश लगाते हैं। ये इनपुट का टैग खत्म हुआ, टेक्स्ट के बाद आपने स्लैश लगाई। एच आर का टैग खत्म हुआ, टेक्स्ट के बाद आपने स्लैश लगाई। इसका मतलब है कि ये सेल्फ क्लोजिंग टैग है, सिंगल टैग है, इसका पेयर नहीं है। लेकिन जो पेयर टैग है उसका जिस नाम से स्टार्टिंग टैग है उसी नाम से एंडिंग टैग है। अब यहाँ पर आप देखते हैं तो ये एक html मैंने लिखा है, html का स्टार्टिंग टैग भी है, html का क्लोजिंग टैग भी है, पेयर में है। हेड जो है ये पेयर का टैग है, स्टार्टिंग टैग भी है और इसका क्लोजिंग टैग भी है। बॉडी जो है ये एक पेयर में है, इसका स्टार्टिंग टैग भी है और इसका क्लोजिंग टैग भी है। तो आप शुरू में लिखते हैं less than sign of exclamation, ये शिफ्ट वन के साथ आता है। फिर डॉक टाइप स्पेस html, ये जब हम लिखते हैं इसका मतलब है कि हम html के वर्जन फाइव की बात कर रहे हैं।
हर एक का वर्जन होता है। जिस तरह से कि एक पुरानी डिक्शनरी होती है, फिर उसके बाद चीज़ें अपडेट होती हैं तो एक न्यू डिक्शनरी आ जाती है, तो चीज़ों की शॉर्ट फॉर्म उसके अंदर आई होती है। पहले वो चीज़ें जो बड़ी बड़ी होती थी, अब आप उसको शॉर्ट फॉर्म के साथ यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं। तो हर एक वर्जन होता है कि जी फलां वाले वर्जन में है तो उसमें मीनिंग कुछ और लिखा है, दूसरे वर्जन के अंदर मीनिंग कुछ और होता है। तो आप टॉप पे बताते हैं कि आप किस टाइप की html की बात कर रहे हैं। तो जब आप ये इस फॉर्मेट में लिखते हैं कि sign of exclamation doc type space HTML, इसका मतलब है आप html के वर्जन फाइव जो कि एक लेटेस्ट वर्जन है आप उसकी बात कर रहे हैं। फिर उसके बाद एक html का टैग स्टार्ट होता है और html का टैग क्लोज होता है। इसका मतलब है यहाँ से आपकी html start हो रही है और लास्ट तक वो जाके एंड हो जाती है। अब इसके दो हिस्से होते हैं, एक हेड होता है और एक बॉडी होता है। आ, हमारे यहाँ भी क्या है कि हमारा जो है चीज़ें एक विजिबल हैं वो हमारी बॉडी का हिस्सा है, और कुछ चीज़ें हिडन हैं, वो कैसे हो रही हैं हमें नहीं पता, वो हमारे दिमाग के अंदर है। तो आपका जो कोई भी एक वेबसाइट ओपन होती है, कोई भी आपके पास वेबसाइट होती है, तो उसके जो चीज़ें हिडन होती हैं वो आपको नज़र नहीं आती, लेकिन उसका इफेक्ट नज़र आ रहा होता है। तो दूसरी जो है चीज़ें विजिबल होती हैं, तो जो हिडन है वो हेड के अंदर होती हैं कि कहाँ है हमें नहीं पता, लेकिन वो है और वो कुछ ना कुछ कर रही है। तो जब यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर चीज़ वो आपको नज़र नहीं आएगी, लेकिन उसका इफेक्ट नज़र आएगा, जबकि बॉडी के अंदर आपने जो भी लिखा होगा वो वहाँ पे नज़र आएगा। तो ये आप समझ लें कि इतना जो फॉर्मेट है ये आपको याद रखना है। कोई भी आप जब भी पेज बनाएंगे तो इस तरह से आपने बनाना है। दूसरे नंबर पे क्या याद रखनी है, एक टैग के अंदर जब दूसरा टैग आएगा तो आपने एक तो उसका स्टार्टिंग और क्लोजिंग टैग अलग अलग लाइन पे करना है, और उसके दरमियान में शुरू में अंदर वाले टैग की शुरू से टैब की स्पेस देनी है। ये टैब की स्पेस कैसे आती है कि आप बिल्कुल इसको स्टार्टिंग लाइन में होता है, ये कैप्स लॉक के ऊपर आपके कीबोर्ड पे एक एरो सा बना हुआ है राइट साइड को, इसको टैब का बटन कहते हैं। इसको प्रेस करते हैं ना तो वो आठ स्पेसेस एक साथ दे देता है। तो इतना एक स्टैंडर्ड ये वे होता है काम करने का। अब इसको सेव करना है, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ये थर्ड बटन है। मैं एक मिनट हाईलाइटर ऑन करता हूँ। यहाँ पर ये थर्ड बटन है, ये जो थर्ड बटन है ये सेव का होता है। इस पे क्लिक करते हैं तो ये डॉक्यूमेंट हमारा सेव हो जाएगा। इसको हमने कहाँ पर सेव करना है, पहले हमने वो फोल्डर को सिलेक्ट करना होता है। उस फोल्डर में जाते हैं और जहां पर भी आपने सेव करना है, डेस्कटॉप पे, डाउनलोड में, कहीं पर भी, इसका आसान हल क्या होता है, आप जहां पर भी जाएंगे, आप सी ड्राइव, ई ड्राइव में कहीं पर जाके आप एक अपना फोल्डर बना लें। मैं यहाँ पर आया हूँ और मैंने यहाँ पे एक फोल्डर पहले क्रिएट किया। राइट क्लिक करें, न्यू पे जाते हैं और यहाँ से आप एक फोल्डर क्रिएट करते हैं। और मैंने कह दिया जी ये मेरा वेब डिजाइनिंग में कर रहा हूँ, ये Web Development कर रहा हूँ। इसको एंटर किया, इस फोल्डर को ओपन करें। मैं एक और इसके अंदर एक फोल्डर बना रहा हूँ जो कि आज की डेट का होगा। आज की डेट है जी दिसंबर 17 और मैंने इस नाम से ये फोल्डर बना लिया। इसको ओपन करें और इसके अंदर आज का सारा काम मेरा सेव होगा। और बाय डिफॉल्ट इसका नाम आपने रखना है इंडेक्स। और ये जो नीचे लिखा हुआ है ना नॉर्मल टेक्स्ट फाइल, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने ढूंढना है hyper text markup language file. और ये जो जितनी भी चीजें हैं ये सीक्वेंस में अल्फाबेट्स होते हैं, तो आप आखिरी अल्फाबेट देखते हैं एच है, तो इसका मतलब हाइपर एच वाई पी होता है, तो इसके नीचे ही होगा। ये बिल्कुल एक दफा आप डाउन एरो प्रेस करते हैं, ये नीचे आपको ये लिस्ट में मिल जाता है hyper text markup language file. इसको आप सिलेक्ट करते हैं और इसको आप सेव कर देते हैं। अब ये हर चीज कलर्ड हो गई है चूंकि ये सेव हो चुकी है। अब किसी भी टैग पे क्लिक करेंगे तो वो बता देता है स्टार्टिंग टैग कहाँ पर है और उसका क्लोजिंग टैग किधर है। इस पर क्लिक किया, उसका स्टार्टिंग टैग कहाँ है और क्लोजिंग टैग किधर है। अब वो मैंने फाइल बना ली है तो मैं जाके उसको ओपन करूंगा। उसको ओपन करने के लिए आपने जहाँ जिस फोल्डर में बनाया है वहां जाएंगे। यहाँ पे मेरा ये वेब डिजाइनिंग का फोल्डर है, ये मेरा आज का डेट है। मैंने इंडेक्स के नाम की फाइल बनाई थी और ये मेरी फाइल बन चुकी है। इस पर मैं डबल क्लिक करूंगा, ये मेरे पास फोल्डर के अंदर ये जो मेरा ब्राउजर होगा उसमें फाइल ओपन होगी, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नजर नहीं आ रहा। ठीक है, अब इसको हम एक दफा क्लोज करते हैं और वापस जाते हैं इधर। मैंने नोटपैड में भी वो फाइल बनाने के बाद उसको मैंने बंद कर दिया। अब मैं नेक्स्ट डे आया हूँ और मैंने उसकी प्रैक्टिस करनी है। अब फाइल मैंने बनाई थी नोटपैड प्लस प्लस के अंदर, लेकिन यहाँ पर मेरे पास तो ब्राउजर की फाइल है, इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो वो तो ब्राउजर ओपन हो जाता है। मैंने उसका कोड देखना है तो इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखा आता है edit with notepad plus plus, इस पर क्लिक करेंगे वो नोटपैड प्लस प्लस के अंदर आपका सेम कोड ओपन हो जाता है। अब हेड के अंदर एक और टैग एंटर होता है टाइटल। यहाँ पर आप अपना टाइटल लिखेंगे फर्स्ट पेज के नाम से। अब चूंकि ये एक ही लाइन का मेरा छोटा सा टेक्स्ट है तो जब थोड़ा सा कंटेंट होगा तो स्टार्टिंग और क्लोजिंग टैग आप सेम लाइन में लिखते हैं, जब ज्यादा हो जाए तो फिर उसको अलग अलग लाइन में ले जाते हैं।
इसको इस तरह से भी इस तरह लिखा, इसको कंट्रोल एस के साथ सेव किया, नहीं तो ये थर्ड बटन इस पर प्रेस किया और ब्राउजर में गए और इसको रिफ्रेश करने के लिए ये देखें ये कर्सर सा बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये चेंज हो गया, आपको नजर कुछ नहीं आ रहा। यहाँ पे नोट्स नोटिस करें, ये है फर्स्ट पेज, यहाँ पे पहले इंडेक्स लिखा हुआ था। ये आपका बेसिकली वो टाइटल के अंदर जो टैग आपके अंदर आप लिखेंगे ना चीजें, यहाँ पर जो भी आपने ये लिखा है, मैंने इधर लिख दिया Hussain Sajid, इसको जाके रिफ्रेश करें। अब यहाँ पर क्या आ गया, Hussain Sajid. तो ये वो टाइटल का टैग शो करता है। फिर बॉडी के टैग में जो आप लिखेंगे ना वो वहां पे नजर आता है। स्टार्ट हम करते हैं हेडिंग के टैग के साथ। हेडिंग क्यों हम देते हैं, कोई भी टेक्स्ट होता है आपने उसको बोल्ड करना होता है, ठीक है, उसको बड़े साइज में लिखना होता है। अब जो मैंने इधर लिखा, चेंजिंग के बाद सेव करूंगा तभी वो, अब देखें ये एक रेड कलर हो गया, मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा डॉक्यूमेंट सेव हुआ है कि नहीं। यहाँ पे देखें तो ये लेफ्ट साइड पे फाइल के नेम के साथ ये रेड कलर है। आप कंट्रोल के बटन के साथ एस प्रेस करें या ये देखें ये भी ब्लू है, जैसे क्लिक करेंगे ये ब्लू में चेंज हो जाएगा और ये जो है ये ग्रे हो जाता है। इसका मतलब ये मेरा डॉक्यूमेंट सेव हो गया है। अब मैं ब्राउजर में जाऊंगा, यहाँ से ये रिफ्रेश का बटन प्रेस करूंगा, यहाँ पे ये हेडिंग आ गई है। इसी के साथ मैं नीचे पैराग्राफ में लिखता हूँ तो ये आपका स्टार्टिंग और क्लोजिंग टैग के बीच में जो टेक्स्ट लिखा, पी का एक पर्पज है। इस तरह से एच वन का एक मीनिंग है ना कि क्या मीनिंग है कि टेक्स्ट को बड़ी हेडिंग बना दो। पी का मतलब है नॉर्मल पैराग्राफ है। इधर आके आपने रिफ्रेश किया, ये Hussain Sajid नॉर्मल टेक्स्ट है और ये आपको एक हेडिंग के साथ नजर आ रहा है। और ये जो हेडिंग के टैग है ना, टोटल ये छह होते हैं। इनको कॉपी करें, एंटर करके सबको पेस्ट करते जाएं और ये आपके पास छह के छह हेडिंग के टैग्स आ गए। एच वन को कट करके इसको टू कर दिया, अगले में जाके इसको कट करके थ्री कर दिया, नेक्स्ट में आपने इसको कट करके फोर कर दिया और नेक्स्ट में आपने इसको कट करके फाइव कर दिया, नेक्स्ट में आपने इसको कट करके सिक्स कर दिया। इसको सेव करें, आप जाके ब्राउजर में इसको रिफ्रेश करें, ये देखें छह डिफरेंट साइजेस की हेडिंग्स आपको मिल जाती हैं। तो इस तरह से जो है वो आप डिफरेंट जिस साइज की जब हेडिंग आपको अपने वेबसाइट पे ज़रूरत होती है, आप अपने टेक्स्ट को उस साइज की हेडिंग के दरमियान में क्लोज।
तो हमने अभी तक दो टैग को देखा, हेडिंग का टैग। तो हेडिंग का टैग हमने तब यूज़ करना है जब हमें कोई बोल्ड टेक्स्ट चाहिए जो नॉर्मल टेक्स्ट से थोड़ा साइज उसका ज़्यादा होगा, ठीक है। फिर उसके बाद हमने पैराग्राफ का टेक्स्ट दिया। फिर उसके बाद हम अपने यहाँ पर इमेज इंपोर्ट करवाते हैं कि इमेज हम किस तरह से अपने डॉक्यूमेंट में शो करवाते हैं। तो कोई भी एक इमेज होती है, आपने उसको सबसे पहले उस फोल्डर में लेकर जाना है कि जिस फोल्डर में आपका सारा ये html वाली फाइल होती है, वहां पर वो इमेज पड़ा होगा तो आप उसको इजीली इंपोर्ट कर सकते हैं। अब ये इमेज है, इस पर आपने राइट क्लिक करना है और पहले प्रॉपर्टीज में जाना है राइट क्लिक करके, और इसकी एक्सटेंशन देखनी है। यहाँ पर आते हैं, ये कहता है type of file is PNG और डॉट पीएनजी उसकी एक्सटेंशन है। तो जो इस इमेज का नाम होता है वो आपने देखना होता है और उसके बाद वो आपने उधर लिखना होता है और उसके बाद उसकी टाइप बतानी होती है। तो यहाँ पर एक, अब ये सिंगल टैग है, आईएमजी का क्लोजिंग टैग नहीं होता, आईएमजी और ये क्लोजिंग टैग आ गया, इतना सा ये टैग होता है। इसके अंदर एक और चीज हम देंगे स्पेस के साथ, एसआरसी लिखेंगे और इक्वल और डबल कोटेशन में इमेज का नाम लिखेंगे, वो है डोरेमोन और डॉट पीएनजी। पीएनजी क्या है, उसकी एक्सटेंशन है। इसको सेव करेंगे और वो ब्राउजर में जाएंगे जहां पर हम काम कर रहे हैं, उसको रिफ्रेश किया, ये देखें जी डोरेमोन साहब की जो पिक्चर है वो हमारे इस डॉक्यूमेंट के अंदर आ चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से आप इमेज को इंपोर्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद आप क्या करना चाहते हैं कि आप उस इमेज का साइज कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, तो उसका तरीकाकार क्या है कि आपने हाइट और विड्थ के अंदर इधर जाके स्पेस हाइट इक्वल और इधर आपने लिख देना है जी, मैं दे रहा हूँ थाउजेंड पिक्सल और विड्थ भी जो है वो भी इक्वल आपने वन थाउजेंड कर देनी है, ठीक है। तो इसको सेव करना है कंट्रोल एस के साथ या इधर से ये थर्ड बटन, और ब्राउजर में जाके रिफ्रेश करेंगे, आप देखते हैं वही इमेज जो है उसका साइज जो है वो पहले से ज़्यादा हो गया है क्योंकि हमने उसको साइज यहाँ पे मेंशन किया है। अगर आप साइज मेंशन नहीं करेंगे तो बाय डिफॉल्ट उसका जितना साइज होगा वो इमेज उतनी ही हो जाती है। मैंने अब साइज रिमूव कर दिया है तो अब इसको रिफ्रेश करूंगा तो ये ओरिजिनल साइज में आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप कोई भी इमेज जो है वो अपने डॉक्यूमेंट के अंदर लेकर आते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आप लाते हैं वो आता है दो तरह का टेक्स्ट होता है। एक होता है बुलेट्स के साथ नंबरिंग, आप लिस्टिंग बनाते हैं जब आप वर्ड के अंदर काम कर रहे होते हैं तो वहां पर आप कोई ना कोई लिस्टिंग बनाते हैं और उस लिस्टिंग को आप एक नंबरिंग देते हैं। ये एक बार मेरे पास वर्ड का डॉक्यूमेंट ओपन है तो यहाँ पर मैं आपको वो एग्जांपल दे देता हूँ उसकी कि आप वो किस तरह से काम करेंगे। मसलन कि एक मेरे पास होता है मेरी हॉबीज़ क्या हैं और दूसरा होता है मेरे इंटरेस्ट क्या हैं, ठीक है। तो इंटरेस्ट मैं इस तरह से लिखता हूँ कि जी मेरा इंटरेस्ट है वेब डिज़ाइनिंग, मेरा इंटरेस्ट है मोबाइल एप्लीकेशंस में और गेमिंग में है, ठीक है। दूसरा है हॉबीज़ क्या है मेरे, तो वो मैं बुलेट्स के साथ लिख देता हूँ जी, क्रिकेट, मूवीज़ और इसके बाद जो है सोशलाइजिंग, ये मेरे हॉबीज़ हैं। तो आपने ये तीन लिस्टिंग, एक ये लिस्ट है, ठीक है, ये सीक्वेंस में नहीं है और ये लिस्ट सीक्वेंस में है, ठीक है। इसको बोलते हैं अनऑर्डर्ड लिस्ट और ये होती है ऑर्डर्ड लिस्ट, ठीक है। नाम क्या है इसका? अनऑर्डर्ड लिस्ट होती है और इसका क्या नाम है? ऑर्डर्ड लिस्ट। तो अनऑर्डर्ड और ऑर्डर्ड लिस्ट आप किस तरह से बनाते हैं html के अंदर, इसके दो तरह के टैग्स होते हैं। अनऑर्डर्ड का स्टार्ट होता है यूएल का टैग और एंटर करके इसका क्लोजिंग टैग होता है यूएल, और इसके अंदर आप हर एक चीज जो है वो लिस्ट आइटम में देते हैं। और मैंने उसी तरह से ये क्रिकेट और ये लिस्ट आइटम का टैग मेरा क्लोज हो गया। फिर एक नया एल आई का टैग आपने स्टार्ट किया और इसमें सेकंड इंटरेस्ट आपने लिखा सोशलाइजिंग और ये लिस्ट आइटम का टैग क्लोज कर दिया। एक और मैं अपना इंटरेस्ट लिख रहा हूँ, एल आई का टैग, इसके अंदर मैंने लिखा क्या है मेरा इंटरेस्ट, मेरा इंटरेस्ट है जी मूवीज, ये लिस्ट आइटम क्लोज हो गया, ठीक है। इसको कंट्रोल एस के साथ सेव करें, ब्राउजर में जाएं और इसको रिफ्रेश करें। ये आप नीचे देख रहे हैं, ये पेज के बिल्कुल बॉटम में ये तीन आ, मेरे वो लिस्ट बन गई है। और इसी तरह से दूसरी ऑर्डर्ड लिस्ट है, इसी को कॉपी पेस्ट या इसके नीचे आए और ये ओ एल के साथ होता है, O L for order list and U L for unordered list. इसके अंदर एल आई उसी तरह से है। मेरा मोबाइल ऐप्स में इंटरेस्ट है जी, ठीक है। मेरा इसके बाद जो है वो नेक्स्ट लिस्ट आइटम क्या है मेरा, कि मेरा गेम गेम डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है, मेरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इंटरेस्ट है, इसकी लिस्ट आइटम बन गई। सेव करेंगे और ब्राउज़र में जाके इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये देखते हैं आप, ये लास्ट में देखें एक ये भी लिस्टिंग है लेकिन इसके स्टार्ट में वन टू थ्री नहीं है, ये अनऑर्डर्ड है, सीक्वेंस नहीं है, और ये सीक्वेंस है और ये वन टू थ्री के साथ है। तो जब आप कोई इस तरह की लिस्टिंग बना रहे होंगे अपनी वेबसाइट के अंदर तो वहां पर आप ये सारी सीक्वेंस में चीज़ों को मेंशन करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम इसमें एक और चीज़ है कि css का थोड़ा सा साथ में वो भी इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। तो अब ये इसके अंदर हम css क्या करेंगे, css क्या कर सकती है, इन चीज़ों का साइज कम या ज़्यादा आप css के साथ कर सकते हैं, इनका आप कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या तरीक़ेकार है, आप जाते हैं और इधर जो टैग लिखा है, अब css तीन तरह की होती है। आज हम पहली तरह की css देखेंगे। आप स्टाइल का टैग लिखेंगे, उसके इक्वल लिखेंगे और डबल कोटेशन के अंदर आप जाएंगे और इधर आप लिख दें कलर स्पेस रेड, कलर लिखा, ये प्रॉपर्टी का नेम है। इसके बाद आपने ये कॉलन लगाया और कॉलन ये जो है शिफ्ट के साथ आप कॉलन का बटन प्रेस करेंगे जो कि एल के राइट साइड पे होता है, तो ये आएगा। और फिर आपने उसका कलर का नेम लिखना है और फिर सेमी कॉलन है, बगैर शिफ्ट के आप वो प्रेस करेंगे तो उससे क्या होगा कि इस वाले टेक्स्ट का, ये मेरा पहला जो एच वन का टैग है, इसको मैं रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पर ये उसका कलर चेंज हो चुका है। मैं एच फाइव पे जाके एक और प्रॉपर्टी का नेम लिखता हूँ, फॉन्ट डैश साइज, कॉलन लगाया और मैंने लिखा जी हंड्रेड पिक्सल और इसका साइज मैंने सेमी कॉलन एंड पे लगा दिया। अब ये देखें एच फाइव जो है वो छोटा टेक्स्ट है, एच फाइव एक छोटा टेक्स्ट है। मैंने उसको रिफ्रेश किया, एच फाइव एक बहुत बड़ा टेक्स्ट बन गया जिसका साइज कितना है, हंड्रेड पिक्सल मैंने रख दिया। बाय डिफॉल्ट ये छत्तीस पिक्सल होता है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट इसका साइज एच वन का छत्तीस पिक्सल होता है और ये उससे भी बड़ा हो गया, लेकिन टैग तो उसका एच फाइव का था। तो जब आप इसके ब्रैकेट के अंदर आके स्टाइल के टैग में कोई इंस्ट्रक्शन लिख देते हैं तो फिर उसकी अपनी इंस्ट्रक्शन जो है वो बाद में होती है और पहले वो एडिशनल इंस्ट्रक्शन जो आपने इधर दी होती। मैं इसको थोड़ा छोटा कर रहा हूँ फिफ्टी पिक्सल्स पे, ये आपको सही से नजर आ जाएगा, ये आप देख सकते हैं। तो जब जिस तरह से कि क्लास टीचर होता है तो क्लास का बॉस जो है वो क्लास टीचर है, तो कोई भी बात कहनी है टीचर ने कहनी है, लेकिन अगर वहां पर गलती से प्रिंसिपल आ गया, अब वो टीचर की इंस्ट्रक्शन अगर उसने कहा भी हुआ ना खड़े हो जाओ और आप सारी क्लास को पनिशमेंट मिली हुई थी और प्रिंसिपल ने आके कह दिया जी कोई बात नहीं आप सब बैठ जाएं, तो उस वक्त टीचर की इंस्ट्रक्शंस जो है वो ख़त्म हो जाती हैं और प्रिंसिपल की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया जाता है क्योंकि वो बड़े वाले बॉस हैं। वैसे ही जो इटसेल्फ टैग का कोई ना कोई उसका मीनिंग प्री डिफाइंड होता है कि जब भी ये टैग यूज करना है तो ये काम हो जाएगा। जिस तरह आप बैठे कोई आके कहे स्टैंड अप तो आपको खड़ा होना पड़ता है, कोई आपको आगे कहता है सिट डाउन तो आपको बैठना पड़ता है, लेकिन इंस्ट्रक्शन उसकी एक अपनी होती है। लेकिन जब कोई एक बॉस, बड़े बॉस का ऑर्डर आ जाता है उस वक्त जो है छोटे बॉस का ऑर्डर मैटर नहीं करता। तो इसी तरह से जब आप स्टाइल के टैग के अंदर कोई इंस्ट्रक्शन लिख देंगे तो उसकी अपनी इंस्ट्रक्शन मैटर नहीं करती। तो बाय डिफॉल्ट सारे कलर ब्लैक होता है। मैंने इसी सेमी कॉलन के बाद दूसरी प्रॉपर्टी लिखता हूँ कलर ग्रीन और सेमी कॉलन लगाया, सेव किया और इधर गया और ये देखें इसका कलर टेक्स्ट का ग्रीन हो गया। तो इस तरह से हम अपने पेज को मैनेज करते हैं। तो आज के लिए हमारे पास इतना ही है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम कल जो है इंशाल्लाह इसको फर्दर चीज़ों को ऐड करेंगे। तो अब आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप सब जो है वो पूछ सकते।